बाई सबसे पहले मैं मेरे प्रधान मंत्री आदेनिया नरेंद्र मोधी जी को बधाई देता हूँ कि एक बार फिर तीसरी बार मेरे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी के नेतरत में एंडिया की सरकार बनने जा रही है और ये तीसरा टर्म हमारे प्रधान मंतरी जी के नेत्रेत में यकीना देश को उस उचाईयों तक लेकर जाएगा जिसका वादा मेरे प्रधान मंतरी जी नदेश से किया है ना सिर अर्थ विवस्ता के तौर पर हमारा देश तीसरी दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थ विवस्ता बनेगा बलकि विकास के दौा किये गए जितने वादे हैं उनको भी ये सरकार पूरा करने का काम करेगी कल हमेशा जी कास फोन आया कल एंडिया की मिटिंग के बारे में उन्होंने जानकारी दी लोग जन्शक्ती पार्टी रामविलास और हमारे तमाम सांसर मजबूती से एंडिया सरकार का समर्थन करते हैं हमारे प्रधान मंत्री जी के नेतुरत में पुना हम लोग तीसरी बार एक मजबूत सरकार बनारे जारे हैं अबी भी मतगरना चली रही है एक बार अंतिम रिजल्ट आ जाए मैं मानता हूँ बहुत सी ऐसी सीटे हैं जहां पर बहुत कम मार्जन से अभी भी हार जीत का फैसला होना है ऐसे में मैं मानता हूँ कि एंडिया का प्रधर्शन पहले ही बहुत बहतर रहा है जो आंकलन लगाए जा रहे थे जिस तरीके से विपक्षी दल दावा करते दे कि एक तरफा हो जाएगा सूपड़ा साफ हो जाएगा ठाता तक नहीं गोले देंगे उसके पनिस्पत जो इंडिये गड़बंदर का जो परफॉमेंस रहा है वो काबिले तारीफ ना है और मु बहुत बेटर रहे थे पार्टी के हरेक नेता हरेक कारेक करता इसको इसका श्रेज आता है जिस तरीके से 100 पोसें स्ट्राइक रेड के साथ लोग जन्शक्ती पार्टी रामविलास ने 5 की 5 सीटे जीतने का काम किया जहां मैं पार्टी का देक्ष होने के नाते हमारे जमुई से हमारे सांसद अरुन भारती जी को वधाई देता हूं खगडिया से राजेश वर्मा जी को शामभवी चौदरी को समस्ती पूर से और वीना देवी जी को वैशाली से ये कही ना कही हमारे गड़बंदन की ताकत है जिसकी वज़ा से पांच की पांच सीटे हम लोग जीते प्रधान मंत्री जी का कुशल नेतुरत मेरे मुख्य मंत्री नितीश कुमार जी का गड़बंदन को मजबूती देना और हमारे तमाम घड़क दल आदन्य जीतर नामा जी जी आदन्य उपेंद्र कुश्वा जी का जिस मजबूती के साथ गड़बंदन ने एक जुटता के साथ प्रचार किया है यह उसी का परिणामा जी देगे मुख्य मंत्री जी की सुभाविक है मुख्य मंत्री जी की एक एहम भूमी का इस चुनाओं में वो चुनाओं के परिणामों में रही है जैसा मैंने कहा कि अमाम नेता कारे करताओं को इसका श्रेज आता है तैंक यू